नमस्कार संजीब कपूर्स किचन में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है चलिए कुछ फेवरेट रेसिपी आपके साथ शेयर करता हूँ स्प्रिंग रोल टाइप बैंग या कुछ भी शेप बनाने के कोशिश करते हैं कुछ वेजटेबल के साथ में खेलने के कोशिश करते हैं तो इसके लिए तयारी फटा-फट चुरू कर देते हैं यह मेरे पास नॉन-स्टिक पैन और उसमें थोड़ा सा तेल यहां पर कुछ तो यह गार्लिक गुंजा है उसके बाद इसके अंदर डालें यह बीन्स यह लीजिए बीन्स इसके अंदर और इसमें हम डालते हैं यह गोभी कॉलिफलार कॉलिफलार इसके अंदर और थोड़े से कुछ मतर के दाने क्रश किये हुए और इसमें हम डालते हैं नमक पैपर यह लिटे अ मिल भी यह सब चीजों को हलकी सोते कर दें आज यह इसे बनाने के लिए मेरे पास फ्रिंग ऑज रॉल मल जात एंग थैं फ्रोजन तो आप ले यह सब्स इहां हलकी से सौते कर दें इसे बंद करते हैं और पिर यह जो है इसके प्रॉजर antar और इसके साथ इसमें डाल देते हैं थोड़ा पनीर ये लिजिए पनीर इसके अंदर अब इसे मिक्स कर लेते हैं ये सब चीजें अच्छी तरह से मिक्स हो गई और अब ये बन गई हमारी स्टफिंग चलिए थोड़ा सा ठंडा करें इसे और इस स्टफिंग को लेकर रखते हैं हम इसमें ये लेगे ये मैं यहां पर लगा रहा हूँ मैदा और ये मैदा पानी में घुला हुआ और इसके बाद इसको हम रोल कर देते हैं इधर लगाईए थोड़ा मैदा ये इस तरह से और यहां पर मैदा अंदर लगाएं और और दबा कर इस तरह से बन कर दें सब तरफ से सील हो जाना चाहिए लेकिन किनारे जो है वो थोड़े खुले हुए होने चाहिए ये तयार और बाकी जितने हैं उसे भी इस तरह से कर लिया आप चाहें तो इसको अलग शेब भी दे सकते हैं लेकिन मेरे हिसाब से ये जो है बस से रोल किया पैलास्ट में पानी के अंदर घुला हुआ रोल कर दिया अचा कुछ लोग क्या करते हैं यहां पर इसे लगा कर इधर इसे इसे फोल्ड भी कर देते हैं यहां पर देखिए वो मैं दिखा देता हूँ आपको यह लिया और इसे पूरा फोल्ड कर दिया इस तरह से तो आप जाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं लेकिन मुझे लगता है कि जो थोड़े खुले वाले रहते हैं वो दिखने में जादा अच्छे लगते हैं मर्जी आपकी है कि आपको किस तरह से चाहिए बस उसके बाद में इसे हमने फ्राय करना है तो ड्री फ्राय करने के लिए तेल गरम कर लें और इसे आप चाहें तो थोड़े पहले बना कर रख भी सकते हैं और जब भी आपको यह चाहिए गरम गरम फ्राय करें औ यह देखिए, गर्मा गरम, यह जो हैं, इसको आप अलग-लग शेप से बना सकते हैं, कुछ लोग समोसे की शेप में बनाते हैं, कुछ लोग इस तरह से बनाते हैं, आप गोल भी करके इसे बना सकते हैं, जैसे यहां पर यह मैंने गोल लिया हुआ है, आप इसको गोल करके बन सकते हैं पसंद आपकी है लेकिन ध्यान ये देना है कि जब आप इसको फ्राय करें तो बस इसे उसी समय सर्व करें गर्मा गरम एक तम क्रिस्प निकलता है और चक्नी या सॉस अपनी पसंद की मेरी पसंद थाय चिली स्वीट वाली जो होती है वह वाली सॉस है ना मसे गोल्डन बैक्स के लिए हमें चाहिए तीस पीस पांच इंच गोल्ड स्प्रिंग रोल रैपर दो बड़े चमच तेल प्लस तलने के लिए तेल दस कटी हुई लसुन की कलियां आधा कप बीन्स आधा कप फुलगो भी कुछ मटर के दाने नमक स्वादा नुसार एक चोथा चोटा चमच काली मिर्च पाउडर एक कप कदुकस किया हुआ पनीद आधा कप स्वीट चिली सॉस गोल्डन बैक्स फिलिंग बनाने के लिए नॉन स्टिक पैन में दो बड़े चमच तेल गरम कर ले लसुन भून ले और सबजी का कीमा नमक और काली मिर्च डाल कर मिला ले दीमी आज पर 3-4 मिनिट तक पक में दे पनी डाले और मिलाएं मैदा की पेस्ट बना दे प्रिंग रोल शीट के चारो और मैदे की पेस्ट लगा दे और दूसरी और रोल करें सील करें गरम तेल में तल लें स्वीट चिली सॉस के साथ सर्फ करें